ए.आर रहमान एक सफल म्यूजिक कंपोजर है। उनके गाए हुए गाने सुनने वाले लोग भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में हैं। वही वजह है कि अब भी सिंगर कहीं स्टेज परफॉर्मेंस करते हैं तो उनके चाहने वाले बड़ी संख्या में हाजिर लगाने पहुंच जाते हैं। अपने गाने को लेकर तो ए.आर रहमान चर्चा में रहते ही हैं, लेकिन इस बार उनकी चर्चा का विषय कुछ और ही है। दरअसल सोशल मीडिया पर ए.आर रहमान का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। इस वीडियो में सिंगर अपनी पत्नी सायरा बानो संग स्टेज पर एक अवार्ड लेते नजर आ रहे हैं। इस viralvideo में arrahman अपनी पत्नी को लेकर काफी सारी बातें करते हैं। इसी दौरान जब माइक में बोलने के लिए उनकी पत्नी सायरा बानो को दिया जाता है तो वो कुछ ऐसा कह बैठते हैं जिसके बाद वो सोशल मीडिया पर ट्रोलर्स के निशाने पर आ जाता है। चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिर पूरा मामला क्या है। सोशल मीडिया पर ए.आर रहमान का जो वीडियो सामने आया है उसमें देखा जा सकता है कि जैसे ही माइक सायरा बानो को बोलने के लिए दिया जाता है तो उन्हें टोकते हुए सिंगर ये कहते हैं कि हिंदी में नहीं तमिल में बोलो। रहमान की इस बात को सुनने के बाद सायरा के चेहरे पर हैरानी वाली स्माइल आ जाती है और वो इंग्लिश में स्पीच देते हुए कहती हैं, मुझे माफ कीजिएगा पर मैं तमिल भाषा अच्छे से बोल सकती हूँ। अब ए.आर रहमान द्वारा सरेआम मंच पर पत्नी सायरा बानो को इस तरह से हिंदी बोलने से रोकना भारतीयों को पसंद नहीं आया। लोग मंच से सिंगर के द्वारा हिंदी भाषा का अपमान करने पर नाराजगी जताते रहे हैं। यूजर्स का कहना है कि सिंगर ने इस तरह से स्टेज पर लोगों के सामने जो कहा है वो गलत है। कुछ यूजर्स सिंगर पर गुस्सा निकालते हुए कह रहे हैं, पैसे कमाने के लिए हिंदी में गाने गाते हैं, इसी से पेट पालते हैं और नफरत भी हिंदी भाषा से ही करते हैं। तो इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए बने रहे FilmySamvad के साथ। मैं थी नम्रता, धन्यवाद।